Hello friends, welcome to the Craft Tales with Manisha. The Craft Tales with Manisha में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। और आज वेस्ट इज़ ब्यूटीफुल के सीरीज़ में कुछ मैं डिफरेंट लेकर आई हूँ, कुछ नया। फेस्टिवल में हम क्या अच्छा और क्या सुंदर बना सकते हैं, पुरानी चीज़ों से, बेकार की चीज़ों से हम कितना ही खूबसूरत कुछ भी बना सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने ले लिया है एक कार्डबोर्ड का टुकड़ा और उस पर ड्रॉ किया है पीकॉक, और उसको करने के बाद मैं कर लूँगी उस पीकॉक के शेप की अच्छे से कटिंग। जो एक्स्ट्रा पार्ट है वो निकाल दे रही हूँ ताकि कटिंग ईजिली हो जाए, क्योंकि जब ये आपके पास एक बड़ा पीस रहता है तो उसको कट करना थोड़ा सा डिफ़िकल्ट होता है, लेकिन जब साइड्स आप कट कर देंगे तो आप ईजिली उसके शेप को कट कर सकते हैं। और उसके बाद इसको हम करेंगे सीक्वेंस और लेस से डेकोरेट। सीक्वेंस इसलिए इसको हम पेंट भी कर सकते हैं, पीओपी से भी बना सकते हैं, और साथ ही साथ हम इस पे सीक्वेंस और बीड्स और डेकोरेटिव मोटिव्स लगा के भी बना सकते हैं। अभी जैसे कि फेस्टिवल आ रहा है, दिवाली है, तो दिवाली में हम इसको अलग-अलग वे में डेकोरेट कर सकते हैं। अपने घर को सजाने और सुंदर बनाने के लिए ऐसा ज़रूरी नहीं होता कि हम बहुत आ, सारी महंगी महंगी चीज़ें बाहर से लेकर आएँ और हम उससे घर को सजाएं। आप अपने आप कुछ बना के, कुछ इनोवेटिव करके भी अपने घर को सजा सकते हैं। समथिंग डिफरेंट सी बर्ड्स आई है और उसकी आवाज़ आप यहाँ पे सुन रहे हैं, कुछ तो अलग आवाज़ है और कुछ वो बहुत ही डिफरेंट बोल रही है। तो ऐसा होता है बर्ड्स के, जैसे आप सभी को पता है कि मेरे घर में बहुत सारी बर्ड्स आती हैं और उनकी जो आवाज़ें हैं वो भी अलग-अलग तरह की होती हैं। अब यहाँ पर हम ले लेंगे डेकोरेटिव मोटिव्स और उनसे हम इनको अच्छे से डेकोरेट करेंगे। और आप इनको डेकोरेट करने के लिए आपके पास अगर डेकोरेटिव मोटिव्स है, सीक्वेंस है, बीड्स है, तो आप इनमें कुछ भी लगा के इनको डेकोरेट कर सकते हैं, कलर अपने अकॉर्डिंग कर सकते हैं। और फ्रेंड्स यहाँ पर एक बात जो है कि मैं जब भी बर्ड्स के ऊपर ध्यान गया, मैं रिकॉर्डिंग ऑन करना भूल गई, तो सॉरी फॉर that. But आप देख सकते हैं कि ये कितने ही खूबसूरत लग रहे हैं बनने के बाद। मैंने यहाँ पर इनको फ्रेम में लगा के आपको दिखाया है और ऐसे ही अलग-अलग तरह से आप इनको सजा सकते हैं। सिंगल फ्रेम में भी लगा सकते हैं, डबल फ्रेम में भी लगा सकते हैं। एंड उसके अलावा इनको घर में कहीं पर रख सकते हैं, दिए के साथ, रंगोली के साथ इनका मिक्स एंड मैच कर सकते हैं। कुछ इनसे हम इनका डिफरेंट ही लुक इन्हेंस करने वाले हैं, तो मैं ज़रूर दिखाऊंगी आप लोगों को कि दिवाली में मैंने इसको कैसे सजाया और इसको कहाँ-कहाँ हम ऐसे यूज़ कर सकते हैं। होप आप लोगों को वीडियो पसंद आई हो। वीडियो पसंद आई हो तो please subscribe my channel, like video and share. Thanks for watching.